दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि ये साधारन सा दिखने वाला टमाटर जो की आसानी से हमें अपने घर में ही मिल जाता है अगर हम इसका सही तरीके से सेवन करेंगे तो यकीन मानिये इतने फायदे होंगे कि आप हैरान रह जाएंगे और बिमारियों से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा पहले हम इसके फाइदों के बारे में आपको बताएंगे और बात में हम बताएंगे कि इसका सेवन सही तरीके से कैसे करना है टमाटर के अंदर बहुत ही ज़्यादा मातरा में एंटी ओक्सिडेंट्स पाए जाते हैं और एंटी ओक्सिडेंट्स हमारी शरीर को हानी कारक तत्तों से बचाते हैं जो कि हमारी शरीर में बिमारी पैदा करते हैं एंटी ओक्सिडेंट्स हमारी शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा जुरूरी हैं और यह सबसे ज़्यादा टमाटर के अंदर पाये जाते हैं जैसा कि सेवन हमें breast cancer, prostate cancer, lung cancer यानि विभिन्द परकार के cancer से भी अगर टमाटर का नीमित सेवन किया जाए तो विभिन्द परकार के cancer से भी यह हमें बचाता है टमाटर cholesterol level को maintain करता है यह bad cholesterol को खतम करता है और good cholesterol को बनाता है इसलिए हिर्दे रोगियों के लिए टमाटर का सेवन बहुत ही ज़्यादा फायदे मंद है यह hurt attack के खत्रे को भी कम करता है टमाटर हमारी skin के लिए बहुत अच्छा है यह हमारी तवचा को निखारता है और दाग धबे कील मुहासों से छुटकारा दिलाता है और यह हमारी तवचा को पोशन परदान करता है अगर आप नीमित रूप से टमाटर का सेवन करेंगे तो देखेंगे आपकी तवचा आपका जो चेहरा है वो दिन प्रती दिन निखरता यानि चमकदार बनता जा रहा है टमाटर के अंदर बहुत ही जाता मातरा में फाइबर पाया जाता है इसलिए कबज की समस्या को भी दूर करता है टमाटर का नीमित सेवन करने से हमारा खून पढ़ता है क्योंकि इसके अंदर विटामिन B6 पाया जाता है जो कि हमारे बलड वैसल्स को डैमेज होने से बचाता है तो जिन लोगों को खून की कमी है उनके लिए टमाटर का नीमित सेवन बहुत ही जादा फायदे मन्थ होने वाला है टमाटर हमारी बोड़ी की डी टोक्सिफिकेशन करता है ये हमारे श्रीर के अंदर जो विशैले पोदार्थ है उनको जड़ से खतम करता है और हमारी लीवर और किड़ी को स्वस्त रखता है तो दोस्तों ये हमने बताया आपको टमाटर के फायदों के बारे में अब हम आपको बताएंगे कि इसका सेवन कैसे करना है सबसे पहले आपने 3-4 टमाटर ले लेने हैं उनको अच्छी तरह धो के 5-10 मिनट के लिए उनको थोड़े सी हलके गरम पानी में रखना है जिससे कि उसकी जो उपरी तवचा है जो उपरा चिलका है वो नरम पड़ जाए उसके बाद चाकू की साहिता से आपने उसके उपरी चिलके को पूरा चील लेना है उसको अलग कर देना है उसके बाद जो बच जाएगा उसको आपने ग्राइंटर में अच्छी तरह ग्राइंट कर लेना है जैसे हम टमाटर की प्योरी बनाते हैं अच्छी तरह ग्राइंट होने के बाद उसके अंदर हम वो बहुत ही ज्यादा गाड़ा होता है इसके लिए उसके अंदर हम थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं आधा कप वो quantity के गोडिंग उसके अंदर पानी मिला के उसके अंदर काला नमक और काली मिर्च मिला के हम उसका एक गिलास अगर जदी हम हर रोज सेवन करेंगे इस तरह से टमाटर के जूस का तो बहुत ही ज़्यादा फायदे मंद रहेगा तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसको शेर कर दीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि इसी तरह की महत्व पूर्ण जान करें हम हमेशा आपके लिए लाते रहे हैं और लाते रहेंगे हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यादा